हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है मेरे पास इस समय दिमाग में घूम रहा है, क्योंकि पिछले कई दिनों से इस तरह के सवाल आए, मतलब लोगों ने टेलीग्राम पर भी पूछे, इंस्टाग्राम पर भी पूछे, इंस्टाग्राम पर ऑडियो कॉल करके पूछे, और जो पिछले 10 12 15 सब्सक्राइबर, जो लास्ट 15-20 सब्सक्राइबर आए पिछले महीने में, उनमें से भी आप ये मान के चलो कि एटी परसेंट का सवाल था ये कि सब कुछ बढ़िया है हमारी लाइफ में, पर हम खुश नहीं हैं। कुछ ने बोला कि हम खुश हैं पर वो खुशी लंबे समय तक नहीं टिकी रहती है, मतलब आनंद में कन्वर्ट नहीं हो रही, सुख में कन्वर्ट नहीं हो रही है। और उनको ऐसा लगा मेरे वीडियोस देख करके, मेरी लाइफ को देख करके कि मैं आनंदमय भी हूँ और मैं सुखी भी हूँ, ठीक है। और मैं आपको ये बात कहूँ कि वो बिल्कुल सही सोच रहे हैं, क्योंकि सच में मैं मतलब इस समय मैं अपनी लाइफ के बेस्ट मोमेंट में ज़िंदगी जी रहा हूँ और हर मोमेंट मेरा बेस्ट है। जब छः महीने पहले फाइनेंशियल हालत बहुत ख़राब थे तब भी, आज भी जितनी ज़रूरत है उतनी ही मैं अरेंजमेंट करता हूँ, उससे ज़्यादा का मैं अरेंजमेंट नहीं करता हूँ। इसका कारण आप मेरी मूर्खता कह सकते हो या मेरा फियरलेस होना, मतलब मुझे डर नहीं लगता है, ये भी कह सकते हो। एक कारण और भी हो सकता है कि मेरे को अपने ऊपर इतना विश्वास है कि जब भी मुझे ज़रूरत होगी मैं पैसों का इंतजाम कर लूँगा। कुछ डर का एक सवाल आता था कि ठीक है आप तो कर लोगे, अगर आपको कुछ हो गया तो आपके बीवी बच्चे क्या करेंगे। तो मैंने उनको इतनी समझदारी तो सिखा दी है, इतना तो मैंने उनको आत्मविश्वास दे दिया है कि उन्हें भी ये यकीन है कि कुछ ना कुछ करके अपने जीवन में खुशमय जीवन जी लेंगे, सुखमय जीवन जी लेंगे, ठीक है। तो ये तो भूमिका बना रहा हूँ मैं, एक्चुअली में जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो सवाल जहाँ से शुरू हुआ था कि लोग ये कह रहे हैं कि यार सब कुछ ठीक चल रहा है, हमने चाहा कि पढ़ाई लिखाई अच्छी से हो जाए वो हो गई, फिर हमने चाहा कि अच्छा काम धंधा सेट हो जाए तो अच्छा काम धंधा सेट हो गया, या जॉब हमने चाही अच्छी लग जाए तो अच्छी जॉब लग गई, शादी हो गई, बच्चे हो गए या शादी होने वाले, हर तरह से मतलब सब कुछ मन मुताबिक हो रहा है, पर फिर भी कहीं ना कहीं एक डर है, एक सुख नहीं है। खुशियाँ होती हैं, goa आ गए घूमने चार दिन के लिए खुश हो गए, नई गाड़ी खरीद ली खुश हो गए, नए कपड़े खरीद लिए शॉपिंग कर ली खुश हो गए, विदेश यात्रा कर ली खुश हो गए, कोई नई दुकान खोल ली, नया बिजनेस खोल लिया खुश हो गए, पर अंदर डर है, अंदर सुख नहीं है। खुश है बट सुख नहीं है। खुशी एक छोटे पल के लिए होती है, जिसे बोलते हैं ना वो कौन सा एक डोपामिन, मज़ा, जब हमारा हमारा दिमाग जब मज़ा फील करता है तो एक केमिकल रिलीज़ करता है, उसको हैप्पी केमिकल बोलते हैं, क्या, क्या बोलते हैं उसको मैं भूल रहा हूँ। तो वो डोपामिन रिलीज़ होता है जो खुश से, प्लेजर से निकलता है, मज़े से निकलता है, तो वो थोड़ी देर बाद वो ख़त्म हो जाता है। जैसे किसी को शराब पीने में मज़ा आता है, किसी को जुआ खेलने में मज़ा आता है, किसी को कार खरीदने का मज़ा आएगा, खुश होगा वो, मतलब मज़ा मतलब खुशी होना।
शादी हो गई थोड़े दिन खुश है, कोई घर खरीद लिया खुश है, कोई मकान, कोई दुकान खोल ली, कोई बिजनेस खोल लिया खुश है, कोई थोड़ा अवार्ड मिल गया, कोई तारीफ़ हो गई, तालियां बज गई तो खुश है, पर वो सुखी नहीं है। क्योंकि बहुत सारी खुशियाँ लंबे वक्त तक लगातार जब रहती हैं तब एक सुख का निर्माण करती हैं। और सुख से भी ऊपर है आनंदमय जीवन, जॉयफुल लाइफ कहते हैं ना, अंदर से जॉय होना। ऊपर से कपड़े फटे पड़े हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, अंदर से आनंदमय है, जॉय है। अगर धातु या पत्थर खरीदने से, धातु पहन लेने से अगर आप आनंदमय जीवन जी लेते तो फिर समझ लो कि शाहरुख खान या मुकेश अंबानी तो टीचर होते और बप्पी लहरी दुनिया का सबसे आनंदमय इंसान होते, क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा धातु पहनी और ये लोग धातु ये वाली पहनी नहीं इन्होंने। धातु मतलब सोना, ठीक है, और पत्थर मतलब हीरा। तो ये ऐसा हो क्यों रहा है, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा अद्वैतवाद। अद्वैतवाद मतलब एक नहीं है। अद्वैतवाद मतलब कोई चीज़ एक नहीं है और अनेक भी नहीं है। तो हम क्या बोलेंगे, वो दो है, तो वो, वो उसका मतलब क्या है कि ना वो अनेक है ना वो एक है, वो दो है। अद्वैतवाद, एक एकवाद, अनेकवाद और अद्वैतवाद, द्वैतवाद। तो इसको मैं अभी, इस पे मैं थोड़ा सा अभी समझ रहा हूँ, मैं पूरी तरह इसको नहीं समझा हूँ, पर मोटा मोटा जितना समझा हूँ उसी में मैं इतना मतलब उत्साहित हो गया कि मेरे को ये लगा कि लोगों को बताना पड़ेगा। एक बात तो मतलब हो गया कि जो सभी लोग कहते हैं कि यार सब कुछ एक ही है, ईश्वर एक है, सब कुछ एक ही है। द्वैतवाद मतलब कि दो हैं, एक चैतन्य चेतना के स्तर पर और एक पदार्थ के स्तर पर, मेटलिस्टिक है ना। तो मेटाफिजिक, मेट मतलब पदार्थ, एक पदार्थ है और एक चेतना है, मेटलिस्टिक चीज और कॉन्शियसनेस। ये जितने भी अभी हमने शुरू में बात करी कि भी हमने कार खरीद ली, शादी हो गई, मन मुताबिक नौकरी लग गई, सब कुछ हो गया, पर फिर भी हर थोड़ी देर बाद फिर डर लगता है, जो है वो कम लगता है, फिर हमें और चाहिए होता है, थोड़ी देर फिर खुशी होती है, फिर मज़ा आता है, फिर डोपामिन रिलीज़ होता है, फिर उसके बाद में वही होता है। तो ऐसा इसलिए होता है कि सुखी रहना और आनंदमय रहना पदार्थ के स्तर पर नहीं है, चेतना के स्तर पर है। दो, जैसे बोला ना दो है, तो एक पदार्थ है और एक चेतना है। तो हमारा नाराज हो जाना, हमारा खुश होना, हमारा सुखी होना, हमारा आनंदमय होना, हमारी सोच, हमारे गुस्सा, हमारे विचार, हमारी आइडियोलॉजी, हमारी धारणाएं, हमारे विश्वास, ये पदार्थ नहीं है, ये चेतना के स्तर पे होते हैं। ऐसा थोड़ी कि, कि हमारी आइडियोलॉजी, अगर किसी की आइडियोलॉजी दक्षिणपंथी है तो उसकी बॉडी पर अलग दाने निकल आएंगे, किसी की वामपंथी है तो उसकी बॉडी पे उसके चेहरे के एक्सप्रेशन अलग होंगे। ऐसा नहीं, वो वो चेतना के स्तर पे, मतलब सोच के, सॉफ्टवेयर के स्तर पर है। और दूसरा स्तर है मेटलिस्टिक, जैसे पदार्थ के स्तर पर। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो हमें खुशी या सुख देंगी, सुख मिलना है, जो खुशी की अनुभूति होनी है, सुख की अनुभूति होनी है, आनंदमय जीवन की अनुभूति होनी है, आनंदमय जीवन, फियरलेस जीवन, डर नहीं लगना, आत्मविश्वास के साथ रहना, ये सब चेतना के स्तर पे बात है। आप उसको चेतना बोलो, आत्मा बोलो, सोच बोलो, विचार बोलो, केमिकल लोचा बोलो, कुछ भी बोलो, उसके स्तर पर है, मन के लेवल पर है, ठीक है। यहाँ पर डिसाइड होगा कि हम खुश होंगे कि नहीं होंगे। अब चेतना, चेतना को, चैतन्य को आप चेतना के स्तर पर ही तो आनंद रख, रख पाओगे। मतलब जो चीज़ सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर में कोई खराबी तो उसको आप सॉफ्टवेयर से तो ठीक करोगे। अगर आपके विचार के स्तर पर कमी होने की वजह से आपको डर लग रहा है तो आप विचार से ही तो अपने आप को मजबूत करोगे ना। अगर विचार के स्तर पर आपको फेलियर का डर लग रहा है, सब कुछ होते हुए भी आप अनसिक्योर हो, तो आप उसको विचारों से ही तो ठीक करोगे ना, क्योंकि विचार के, वैचारिक स्तर पर दिक्कत है, चेतना के स्तर पर दिक्कत है, चैतन्य के स्तर पर दिक्कत है। हम क्या करते हैं नॉर्मली, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, वो एकवादी होते हैं, तो इसलिए वो इसको सेपरेट तो रख नहीं पाते, तो वो क्या करते हैं, चेतना को पदार्थ से ठीक करने की कोशिश करते हैं। मतलब विचार, जैसे विचार में डर आ रहा है, सब कुछ ठीक है पर फिर भी डर लग रहा है, अनसिक्योर है, बच्चों के भविष्य के नाम पे, अपने भविष्य के नाम पे, पैसा है तो डर लग रहा है कि ये ख़त्म ना हो जाए, ये सब, ये सब विचारिक चीज़ें हैं। इसको हम लोग ठीक कैसे करते हैं? अच्छा, पैसा है पर कम पड़ सकता है भविष्य में, चलो और पैसा कमाते हैं। आप चेतना के स्तर की खामी को पदार्थ से ठीक करने की कोशिश कर रहे हो। अरे यार एफडी कर लेते हैं, सोना खरीद लेते हैं, हीरा खरीद लेते हैं, कार खरीद लेते हैं, बंगला बना लेते हैं, चार घर खरीद लेते हैं, एक घर खरीदा, यार घर तो छत चाहिए रहने के लिए, ठीक है जी, ये तो जो आपके पास है, नहीं नहीं ये तो माँ बाप की है, हमें अपने स्तर पर चाहिए। मेरे को लगा टॉनी को घुमाने गए ना, वो भौंक रहा होगा। तो अब बात समझे, पदार्थ से के चीज़ को पदार्थ के स्तर पर ठीक किया जा सकता है। अगर आपकी गाड़ी ख़राब है तो आप उसको विचार से ठीक नहीं कर सकते हो, उसमें मैकेनिक आएगा, एक मेटलिस्टिक पार्ट लाएगा, उसका पार्ट रिप्लेस करेगा और उसको ठीक करेगा, ठीक है। अगर गाड़ी चलाने से साइकोलॉजिकल डर लगता है तो आप दुनिया के सबसे अच्छे ड्राइवर हो करके भी आप उस गाड़ी को चला नहीं पाओगे। वो डर आपका वैचारिक स्तर पर ही ठीक होगा, जो कोई बुद्धिजीवी या साइकेट्रिस्ट या मनोवैज्ञानिक यही ठीक कर सकते हैं, ठीक है ना, यही ठीक कर सकते हैं। तो मतलब आप समझे दो चीज़ें, एक हमारी बॉडी दो है, एक जो सॉफ्टवेयर है जिसको मन कह लेते हैं, ठीक है, और एक हार्डवेयर है, Materialistic पदार्थ है जो हमारी बॉडी है। हम क्या कर रहे हैं, हम बॉडी के पदार्थ को सुख देंगी, पदार्थ वाली चीज़ें, मतलब शरीर को सुख क्या देगा, एसी देगा, गाड़ी देगा, बंगला देगा, महंगा गद्दा देगा, बड़ा घर देगा, ये सब चीज़ें देगा। इस, इसको सुख भोगने वाली चीज़ों से हम वैचारिक सुख लेने की कोशिश करते हैं, तो वो थोड़ी देर के लिए तो मज़ा मिलता है, तालियां बजी मज़ा आया, फिर तालियां रुक गई, फिर डर इस बात का कि अब कब ताली बजेगी, अब ताली बजाने के लिए क्या करें, और कल को जो ताली बज रही है वो मुँह पे शाही ना फेंक दे, कालक ना पोत दे, गालियाँ ना दे दे, जूतों को हार ना पहना दे। तो ये जो डर है ना, इसका कोई इलाज नहीं है। ये हम भौतिक चीज़ों को से मा, मानसिक लेवल पर सुख पाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात मैंने समझ ली थी कई साल पहले, तो उसके बाद मेरे को समझ में आ गया कि अल्टीमेटली पूरे आपके शारीरिक जो पदार्थ है उसको चलाएगा आपका मन, Materialistic बॉडी जो भौतिक है उसको मन चलाएगा। आपके पास सब कुछ होके भी आप दुखी हो सकते हो और आपके पास कुछ ना होके भी आप सुखी हो सकते हो। तो सुखी और दुखी होना जो मन के लेवल पर है, जो चेतना के लेवल पर है, उसको आप चेतना से ही ठीक कर सकते हो, चैतन्य को पा करके ही ठीक कर सकते हो, ना कि गाड़ी बंगला। अभी मैं सोचूं कि मैं अगर ना दस करोड़ रुपए मैं जमा कर लेता हूँ तो मुझे भविष्य में कभी डर नहीं लगेगा, तब ज़्यादा डर लगेगा क्योंकि अभी तो है नहीं तो डर नहीं है, होगा तो फिर ज़्यादा डर लगेगा कि अब ये है तो इसको छुपाऊं कैसे, इसको संभालूं कैसे, कोई छीन लेगा, कोई मार देगा, कोई काट देगा। तो जब वो ये बहुत सारे लोगों ने आगे सवाल पूछा कि यार ये आपको क्यों नहीं डर लगता, आपके तो दो बच्चे हैं, और बच्चों में भी वो बेटियां कंसीडर करते हैं कि बेटियां स्पेशली जोर देते हैं, मतलब उनका ये मानना है, कंडीशनिंग ऐसी होगी बेटी होने के बाद जी बाप के कंधे झुक जाते हैं, ये सब फिल्मी डायलॉग और ये सब, ठीक है। फिर आप अकेले, फिर वो खुद ही अपने सवालों के जवाब ढूंढे, नहीं नहीं वो आपके साथ आपकी फैमिली का सपोर्ट है ना, नहीं नहीं वो ऐसा है ना, नहीं नहीं वो वैसा है ना। बॉस मैंने ये अपनी लाइफ डिज़ाइन करी है, मेरे को कहीं से मिली नहीं है ये, ठीक है। मैं मैंने बहुत स्तर पर बहुत वर्षों से काम किया, जो मेरे करीबी लोग हैं, जो मेरे जीवन को जानते हैं नज़दीक से, उनको मालूम है कि मैंने अपने शादीशुदा जीवन को सुखमय बनाने के लिए पहले दिन से ही काम किया है। मेरे बच्चे किस तरीके से किस तरह की ज़िंदगी जिएंगे उन पर पहले दिन से काम किया है। और वैचारिक स्तर पर मैंने काम जो करना शुरू किया चेतना लेवल पर, वो मैंने कुछ चार पाँच साल पहले से मैंने इस पर गंभीरता से काम शुरू किया। तार्किक मैं शुरू बचपन से तार्किक था, पर इस स्तर पर नहीं काम किया था। जैसे नई नई चीज़ें, अब जितना आगे जा रहा हूँ उतना और नई चीज़ें मिल जाती हैं। अभी ये एकवाद, अनेकवाद, अद्वैतवाद, ये सब चीज़ें आ गई, तो अभी इनको समझना है कि भाई वेदों की फिलॉसफी वेदांत शंकराचार्य जी ने जो दिया था तो उसको समझना है। और बात देखो कितनी क्लैरिटी आ गई, मतलब कितनी, अभी तक मैं इस बात को इस तरीके से नहीं समझा पा रहा था। मैं कह रहा था अरे भौतिक जीवन से कुछ नहीं होता, मतलब या एक जितना कुछ कर लो डर लगेगा, पर मैं इस लेवल पर नहीं समझा पा रहा था कि चेतना को आप चेत, चैतन्य चेतना के स्तर पर ठीक कर सकते हो, भौतिक चीज़ों से, पदार्थ से आप चेतना को खुशी नहीं दे सकते हो, उसको उसको ठीक नहीं कर सकते हो। तो मोटी बात यह है कि जैसे कंप्यूटर है तो कंप्यूटर दो तरीके से ठीक होता है। अगर हार्डवेयर में प्रॉब्लम है तो हार्डवेयर चेंज होगा, सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम आप कंप्यूटर का सीपीयू चेंज करके, यूपीएस चेंज करके नहीं आप ठीक कर सकते। उसमें सॉफ्टवेयर एंड वायरस आया है तो एंटीवायरस से ही ठीक होगा। और अभी इसके बारे में मैं और पढ़ रहा हूँ, समझ रहा हूँ, जानने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे जैसे नया कुछ सीखता जाऊँगा, समझता जाऊँगा, आप लोगों को बताता जाऊँगा। अभी जितना समझ में आया वो आपको बता दिया। और मेरे को कोई ज्ञानी विद्वान बनने का शौक़ नहीं है कि मैं पहले सारा सीख लूँ, तोते की तरह रट लूँ और आप लोगों के आगे परोस दूँ, क्योंकि मेरे ये वीडियो बनाने से कुछ लोगों को की लाइफ में असर पड़ता है, इसलिए मैं बनाता हूँ। वो अगर एक व्यक्ति भी होगा तो बहुत है, ठीक है। बाकी कोई कुछ भी बोले कि अपनी अपने आप को ज्ञानी समझता है, डेढ़शाना समझता है, ये समझता है, वो आप जो मर्जी देखो, आपको मैं सोचने से नहीं रोक सकता। आप अपने आप ही सवाल करके अपने आप को ही जवाब दे दो, मुझे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। आप कुछ भी अंदाजे लगा लो कि मैं यहाँ बैठ के, कोई बोलता है अपने परिवार में ज़्यादा वो करता है, कोई कुछ बोलता है, कभी आके रहो मेरे पास एक दिन, कुछ घंटे बिताओगे आप समझ जाओगे, कुछ घंटों में ही आप समझ जाओगे कि ये कैसी फैमिली है और ये कैसे इस आदमी ने अपनी फैमिली को बनाया है। और क्योंकि मैं लीडर ऑफ हाउस हूँ तो मेरे ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी आती है कि भी मैं कैसे वो करूँ। जिन मुद्दों पे मेरी वाइफ लीडर ऑफ हाउस है वो उन मुद्दों को बेहतर कर पा रही है। तो बाकी ये बहुत जल्दी समझ में आ गया था कि चेतना को पदार्थ से आप नहीं खुश कर सकते, आनंद दे सकते हो। आनंद पदार्थ नहीं है, आनंद एक फीलिंग्स है, जॉयफुल रहना। मतलब जैसे एक बहुत बॉडी बिल्डर व्यक्ति भी डरपोक हो सकता है, है ना। बॉडी बिल्डर है, बहुत ताकत है, दस लोगों को हरा सकता है, पर कभी-कभी वो भी डिप्रेशन में जा सकता है। डिप्रेशन क्या है? आप डिप्रेशन को बॉडी बना के, सप्लीमेंट लेके, जिम जा करके आप डिप्रेशन को दूर नहीं कर सकते हो। डिप्रेशन को दूर करने के लिए आपको चेतना के स्तर पे काम करना पड़ेगा। हाँ, ये मोटिवेशनल स्पीकर आपको थोड़ी देर के लिए बरगला सकते हैं, थोड़ी देर के लिए आपके अंदर हवा भर देंगे, जोश भर देंगे, पर अल्टीमेटली लास्ट में आपको सेल्फ मोटिवेशन की ही ज़रूरत पड़ेगी। आप ज़िंदगी भर थोड़ी संदीप महेश्वरी और विवेक बिंद्रा को गले में लटका करके घूमते रहोगे। तो बात समझो, ये एक सोडे के झाग की तरह थोड़ी देर के लिए ठीक है। सेल्फ मोटिवेशन आपके साथ चलता है। जैसे मैंने बोला ना कि हमेशा आपका दिमाग आपके साथ चलता है, तो जीवन में कुछ और बनो ना बनो, अकलमंद जरूर बनो, क्योंकि अकल एक ऐसा धन है जो आपके साथ चलेगा और जितना खर्च करोगे वो उतना बढ़ेगा।
समझे? तो मैं खर्च ही तो कर रहा हूँ आप लोगों को बोल के। तो क्या हुआ, मैंने कोई चीज़ पढ़ी, रात को समझी, कोई वीडियो देखा, कोई ऑडियो बुक सुनी, कोई कुछ किया, अब मैंने उसमें से जो कंक्लूजन निकाला आपको बोला। तो एक तरह से होता है ना, जैसे स्कूल में बोलते कि पहले लिखो, पढ़ो, समझो, फिर उसको दोहराओ, तो इससे रिवीजन हो जाता है। मेरा रिवीजन हो रहा है। देखो आपके पल्ले ना पड़े पड़े मुझे मालूम नहीं, पर मेरे जो पल्ले थोड़ा बहुत पड़ा वो रिपीट हो जाएगा। और मेरे को अभी समझाने में जो दिक्कतें आई इस पूरे टॉपिक को, तो इससे मुझे ये मालूम पड़ गई इन मुद्दों पर मैं अभी क्लियर नहीं हूँ, यहाँ पर मैं अटक गया था, तो मुझे अभी इस पर और सीखना है और पढ़ना है। तो ये मेरा एक्चुअली में मैं अपने फ़ायदे के लिए वीडियो बनाता हूँ। तो बाकी ठीक है, कुछ लोगों को देर से समझ में आएगी, और ये मेरी बातें नहीं है, ये बात भी समझ लेना कि मैंने, मैं कोई यहाँ पे बैठ के, ये सब ऑलरेडी खोजी जा चुकी है, बहुत बड़े बड़े विद्वान आ चुके हैं जो, जो खोज चुके हैं, ठीक है, ढाई हज़ार तीन हज़ार सालों से ये खोजी जा चुकी हैं चीज़ें। अब इनमें अमेंडमेंट हो रहे हैं, थोड़ा आपने ये पढ़ा, थोड़ा आपने ये पढ़ा, थोड़ा आपने ये पढ़ा, और इन तीनों में से आपने अपने हिसाब से देखा कि मैं किस लायक हूँ और मैं इसमें ये ये चीज़ें ऐड ऑन करके अपना एक नई फिलोसफी बनाता हूँ अपने जीवन के लिए। हर आदमी को अपने निजी जीवन की अपनी निजी फिलोसफी बनानी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आएगी। Materialistic चीज़ों को, भौतिक चीज़ों को आप मानसिक डर को ख़त्म नहीं कर सकते भौतिक चीज़ों से। थोड़ी देर के लिए आपको सिक्योरिटी लग जाएगी कि हाँ मेरे पास तो दस लाख रुपए पड़ा है, पचास लाख पड़ा है, मुझे डर की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास तो चार मकान पड़े हैं, मुझे डर की ज़रूरत नहीं है, पर वो थोड़ी देर के लिए अपने आप को बेवकूफ़ बनाने के लिए ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आएगी। Okay, good bye, thank you.